ये अश्राज फिल्म बैनर तले बनी फिल्म वार में गुरू और चेले बने वृतिक रॉषिन और टाइगर शॉफ की दुश्मनी बड़े परदे से निकल कर असल जिंदगी में भी देखने को मिल रही है मेकर्स का दावा है कि आज से पहले किसी भी हिंदी फिल्म में इस तरह का एक्शन देखने को नहीं मिलेगा और फिल्म के अंदर दोनों ही जैसी दुश्मनी नजर आ रही है अब वे प्रोमोशन के दौरान भी शुरू हो गई है फिल्म की रिलीज से पहले टाइगर शौफ और रितिक रॉशन कहीं भी अब एक साथ नजर नहीं आने वाले है इरादा ये है कि रितिक और टाइगर की बड़े पर्दे बढ़ने भाई दुश्मनी की जलक प्रोमोशन में भी देखने को मिले निर्माताओं ने ये तैग किया है कि दोनों सितारों की फिल्म के प्रोमोशन के दौरान कोई भी मुलाकात नहीं होगी वैसे ये फिल्म को प्रोमोट करने की अच्छी खासी स्ट्राटेजी है लेकिन रितिक और टाइगर के फैंस उनने बड़े पर्दे से पहले प्रोमोशन में दूनों को साथ देखने के लिए काफी बेकरार है वैसे आपको बता दे हाली में हमारे 24 की कैमरामैन ने रितिक रोशन को जूहू में फिल्म को प्रोमोट करते हुए स्पोट किया है इस दरान रितिक बड़े ही डैशिंग लुक में नज़र आ रहे हैं साथी रितिक ने रुख कर मीडिया को कई पोस भी दिये वैसे आपको बता दे जब फिल्म के डारेक्टर से स्ट्राटेजी के बार में पूचा गया तो सिधार कहते है वार में हिंदी फिल्म जगत के दो एक्शिन सुपरस्टार नज़र आने वाले हैं हम चाहते हैं कि दर्शक पहली बार दोनों को एक साथ सबसे पहले सिर्फ सिनेमा घरों में ही देखें इसलिए स्क्रीन पर जो दोनों की केमिस्ट्री है वे फिल्म के प्रोमोशिंग के दरान भी जारी रहेगी इस दरान वे कहीं भी एक साथ नज़र नहीं आएंगे फिल्म को प्रोमोट करने का आइडिया वाके ही नयाब है बतादे फिल्म बड़े परदे पर दो अक्ट्यूबर को रिलीस की जाएगी लेकिन तब तक रृतिक ताइगर की जोड़ी आपको देख नहीं पाएगी वैसे आपको हमारी यह स्ट्यूरी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगे